इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने Samsung के Galaxy S9 के अंदर कैसे फाइंड कर सकते हैं Samsung पास को यह एक सैटिंग्स होती है और यह हमें मिलती कहां है कि हम आपको बताऊंगा इस वीडियो में तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखेगा तो इसके लिए आपको कुछ सेटिंग्स करने सेटिंग्स में जाना पड़ेगा तो सबसे पहले जो आपको अपने फोन की ही सेटिंग्स में जाना है और फोन की सेटिंग्स में जाने के लिए जाने के बाद आपको नीचे जाना है और नीचे आपर आपको जाना है biometrics and security settings में और इसमें जाने के बाद यहां पर आपको दिखाई दे जाता है samson pass use biometrics authentication to verify your identify easily and securely तो इस सेटिंग्स आपको यहां पर मिल जाती है फिलाल यह हम नहीं चला सकते क्योंकि हमारे फोन में नेटवर्क ही नहीं है लेकिन मैंने आपको बताया कि कैसे आप फाइंड कर सकते हैं तो इसलिए आपको इस तरीके साथ इसको फाइंड कर सकते हैं इसलिए तो यह प्रॉसेस को फाइंड करने का अगर यहां पर वीडियो चिलागी हो तो आप लाइक कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई एंड टेक क्यार